तो 2024 लोक सभा कैसी नजर आने वाली है उसकी एक प्रारूप एक तस्वीर देख लीजे क्योंकि 248 सीटे BJP के खाते में जाती हुई दिख रही है कॉंग्रेस के पास 98 सीटे जाती हुई दिख रही है लीड्स हैं लेकिन नतीजों में दीरे-दीरे तबदील हो रही है तो ये BJP और कॉंग्रेस की सीटे आपको इस वक दिखा रहे हैं और ये सीटे नतीजों में तबदील हो जाएंगी ऐसा लग रहा है बहुत कम जल्दी जल्दी चीज़े आज हुई है जल्दी जल्दी नंबर्स भी आए है 248 BJP कॉंग्रेस में बीच एक बड़ी ख़बर आ रहे हैं आपको बता दे कि शाम 7 बजे जब प्रधान मंत्री नरिंज मोधी BJP मुख्या लए जाएंगे और आपको बता दे कि वहाँ पर क्या कुछ कहते हैं प्रधान मंत्री नरिंज मोधी सभी की निगाह इस पर होगी देश की निगाहें आज टिकी हैं कि जब प्रधान मंत्री पहुचेंगे तो आज आखरकार वो समोधित जब करेंगे तो क्या बोलेंगे ये सब की निगाहें इस बात पर टिकी हुई है क्योंकि जिस तरीके के मेंडेट की बात लगातार BJP यहां करती आई थी पूरे चुन होगी उसके हिसाब से उनका भाशन ते होगा अभी कुछ भी पहले से ते नहीं है अगर ये जो आपने पिछले जब हम लोग बात कर रहे थे उस वस्वत 241 था अब 248 है और ये जैसे ही 72 कवर होगा वैसे ही उनकी भाशा डायलोग उनकी तमाब बदल जाएगा बदल जाए और उसमें उनकी टोन फिर सातियों के प्रती भी जादा होगी सबको मिल के ले जाने वाली बात होगी वो बहुत कुछ बात ऐसे कहेंगे लेकिन अभी आंकड़ों पे तैह होगा उनका क्या बोलना है लेकिन प्रीती जी देखिए ये अभी भी जो आंकड़ा सामने आया है ये तब आया है जब बीजेपी ने साम, दाम, दंड, भेद मतलब कुछ नहीं छोड़ा फिर वो चाल, चरित, रो, चेरे की भी बात कर ले क्योंकि कहा कि इस पार वाले तो सब इस पार आ गया मतलब कुछ भी नहीं छोड़ा गया तब ये आए है इमाने जी मिल्कुल साफ ह बार-बार कह रहिए हूं, बीजेपी में जो नीचे से लेके उपर तक का कैडर है, सबको काम करनी की ज़रूरत है, सिर्प्रधान मंत्री जी के नाम पे अपने संसदी छेतर को आप जीत के आते रहेंगे, जरूरी नहीं है, बहुत सारे ऐसे संसद है, बहुत सारे ऐसे जग जीतते आए हैं, सबसे दर शर्म तो आप न्यूस दिखा रही हैं, उस पर आ रहे हैं, राम जी की नगरी जहां पर ढंका रेलवे स्टेशन नहीं हुआ करता था, वहां पर वर्ल्ड क्लास एरपोर्ट है, वर्ल्ड क्लास रेलवे स्टेशन है, इतने सारे बड़े-बड़े ब वोटिंग होती है, सबसे पहले तो आयोधिया के मार्जन से सबसे पहले जीत दर्ज हो जानी चाहती है, जिससरे से मंडी का आप दिखा रहे हैं, आप किरन रिजू साफ के दिखा रहे हैं, बिल्कुल, ये आयोधिया के लिए भी बड़ा सेट बैक है, ये वासियों के जेपी, ये भी कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी, मैं अभी भी 350 के आसपास का आकड़ा लेके बैट रही हूँ, लेकिन लोगों को समझने की जरुवत है कि सिर्फ मोधी जी काम नहीं करेंगे 18 गंटे, सांसदों को भी 8 गंटे काम करने की जरुवत है